RailTel share को लेकर।
ये RailTel और जैसे शो की शुरुआत में हम बात कर रहे थे कि पीछे पलट के कभी भी अगर आप रेलवे स्टॉक्स को देखो तो सिर्फ रिग्रेट होती है, क्या एक तरफा मूव यहाँ पर आते हैं। 11% की तेजी है आज RailTel, जिनके पास है वो क्या करें और जिन्होंने अभी तक नहीं खरीदा उनके लिए क्या रणनीति होगी?
देखिए आशीष जी, पहले तो जिनके पास है उनको ये सलाह रखेगी कि आपके चार्ट पे 50 दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज डाल दो। ये 50 दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज तोड़े तभी जाके एग्जिट करना, अदरवाइज इस काउंटर में एग्जिट नहीं करना है। पिछले लगभग एक सौ, अब पिछले लगभग 212 दिन का मैं डेटा देख रहा हूँ, 212 दिन मतलब ऑलमोस्ट एक साल हो गया। एक साल में 8 बार ये एग्जैक्टली 50 डे को टच करके टर्न हुआ है। इनफैक्ट 4 दिन पहले भी यही किया है। तो मेरी तो ये सलाह रहेगी कि ओवरऑल पॉजिटिव बायस रखे, कि मूविंग एवरेज को अपने चार्ट पे लगा के उस पर कंटिन्यू वर्क करें। एज ऑफ नाउ यहाँ पे 10% की तेजी आ चुकी है, हल्का सा डिप आए तो खरीदे, चार सौ पैंसठ छियासठ के आसपास डिप आए तो खरीदे। उस कंडीशन में 455 के सपोर्ट रहेंगे, 485 के टारगेट के लिए।
अस्सी तक के टारगेट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। लेकिन सर मुझे याद आता है कि इससे पहले भी एक बार शो के दौरान आपने बताया था कि जो स्टॉक एक तरफा बड़ी तेजी दिखाते हैं इनको अगर आपको होल्ड करना है तो एक तरीका है कि आप 20 डी की मूविंग एवरेज चार्ट पर प्लॉट कर दें और जब तक वो होल्ड कर रही है तब आप होल्ड करें। आज आपने 50 डेज की एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज बताई है, कोई खास कारण है इन दोनों के बीच में?
देखो, मैं वही बता रहा हूँ जो इसके लिए वर्क कर रही है। इससे पहले मैंने टाटा मोटर्स पे एक की ट्रिगर बताया था, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे की ट्रिगर बताया था। तो जो चीज वर्क कर रही है अब जस्ट मैं शेयर कर रहा हूँ ताकि व्यूअर है वो अपने उसमें लगा के और कन्विक्शन को एक्स्ट्रा एड करे और डरे नहीं कि स्टॉक ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो तो।
केस टू केस डिपेंड करता है कि कहां पर आपको 20 डे की प्लॉट करनी है, कहां पर 50 डे।
बिल्कुल केस टू केस डिपेंड करता है, स्टॉक के नेचर और बिहेवियर पे डिपेंड कर रहा है।
हम्म।
और ये जो भी मैं बता रहा हूँ बैक टेस्टिंग के हिसाब से बता रहा हूँ कौन से स्टॉक पे कौन सा मूविंग एवरेज अच्छे से वर्क कर रहा है। और मैं RailTel पे देख रहा हूँ पिछले लगभग 4 महीने से मैं फॉलो कर रहा हूँ कि 50 डे मूविंग एवरेज अच्छे से काम कर रहा है एक्सपोनेंशियल, और जब भी 50 डे के आसपास आके टर्न हो जाता है स्टॉक में 15-20% की रैली बन जाती है। और उसी लॉजिक से 4-5 दिन पहले हमने ट्रेड को पिक किया था और आप देख रहे हो कि 4 दिन पहले इसका भाव 370 था और अभी 470 के आसपास चल रहा है।
चलिए सर, बढ़िया लर्निंग है हमारे लिए कि मार्केट में कुछ भी स्टैटिक नहीं है, डायनामिक रहना है आपको, कहीं पर 20 डे प्लॉट करना है, कहीं पर 50 डे, और ऐसी इंसाइट्स आपसे हम लेते रहेंगे।